डाइजेस्टिव सिस्टम के थर्ड पार्ट पे जल्दी से आगे बढ़ जाएँगे हम। फंक्शन ऑफ बाइल देखेंगे तो ये होता है कि भाई न्यूट्रलाइजेशन ऑफ एचसीएल करता है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट होता है, पेरिस्टालिसिस को बढ़ा देता है, 500 एमएल का अप्रॉक्स क्वांटिटी होती है, अल्कलाइन पीएच होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, हमें पता है डाइजेशन ऑफ फूड की बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने बता चुका था मैकेनिकल और केमिकल प्रोसेस दोनों हो जाता है। Mucus mix with the food from form bolus followed by deglutition. देखो भाई स्वेलोइंग को ना बायोलॉजिकल टर्म में डिग्लूटिशन कहते हैं। Bolus reach stomata by peristalsis. Okay, saliva में इंपॉर्टेंट पॉइंट है N A plus, K plus, C L minus, H C O three minus, amylase, lysozyme and urea, इन सब का सिक्रेशन यहाँ पे सलाइवा में दिखता है। Okay, 30% hydrolysis of starch, ptyalin का एक्शन होता है, पीएच 6.8 होता है तो बन जाता है माल्टोज। ठीक है, हमें पता है डाइसैकेराइड है ये। ये चीज़ कहाँ पे हो रही है भाई साहब? ये चीज़ हो रही है ओरल कैविटी में। म्यूकोजल गैस्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है, म्यूकोजा में गैस्ट्रिक ग्लैंड होते हैं जो कि क्या जिसमें सेल्स होते हैं। पहला होता है म्यूकस नेक सेल जो कि म्यूकस सिक्रीट करता है, सेकंड होता है पेप्टिक सेल्स या फिर चीफ सेल या फिर जाइमोजेन सेल्स भी बोल देते हैं, वो सिक्रीट करता है pro enzyme pepsinogen and pro renin. Okay भाई साहब, अच्छा थर्ड में जो है पैराइटल या ऑक्सिंटिक सेल्स हैं, ये सिक्रीट करती है एच सी एल प्लस। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम के चैप्टर का, पैराइटल या oxyntic cells also secrete Castle's intrinsic factor जो कि absorption of vitamin B twelve, vitamin B twelve को क्या बोलते हैं? साइनोकोबालामाइन, इसके एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। कासल्स इंट्रिंसिक फैक्टर के डेफिशिएंसी से होता है परनीशियस अनीमिया, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, एम्स का previous year question. Stomach store food for 4 to 5 hours, direct question आ चुका है जिसको आगे बोलते हैं हम काइम बोलते हैं, ठीक है, बोलस नहीं बोलते, काइम बोलते हैं। पेप्सिनोजेन एच सी एल के साथ रिएक्ट कर देता है, पी एच 1.8 होता है। पेप्सिन जो होता है वो यहाँ पे, आ, प्रोटीन, आ, से रिएक्ट करके तोड़ देता है और प्रोटीएज और पेप्टोन्स को बना देता है। Mucus plus H C O three minus protect damage to epithelium from acidic conditions, ठीक है, एनसीईआरटी की line. Gastric juice of infants में रेनिन जो है इज फाउंड एंड ये जो है मिल्क प्रोटीन्स के डाइजेशन में हेल्प करता है। Small amount of gastric lipase is also secreted, तो याद रखेंगे कि स्टमक से ये सारी चीज़ों के अलावा लाइपेज भी सिक्रीट होता है। Protein digestion occur in stomach majorly, ठीक है, तो स्टमक अगर कहीं हैम्पर होता है, स्टमक का फंक्शन हैम्पर होता है तो प्रोटीन डाइजेशन है वो यहाँ पे हैम्पर हो जाएगा, बहुत important point. Bile juice, pancreatic juice, intestinal juice, intestinal juice को क्या बोला जाता है? सक्कस एंटेरिकस, ठीक है, all are release into small intestine, important point, ठीक है। पैनक्रियाटिक जूस की बात करते हैं तो पैनक्रियाटिक जूस सबसे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है जहाँ पे ट्रिप्सिनोजन सिक्रीट होता है, कीमोट्रिप्सिनोजन होता है, प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेसिस, अमाइलेजेस, लाइपेजेस, न्यूक्लियेसेस। तो भाई साहब ऐसा है कि पैनक्रियाटिक जूस को कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस भी बोला जाता है क्योंकि ये सारे मॉलिक्यूल्स के डाइजेशन में इनेबल होता है, ठीक है। बाइल जूस जो होता है उसमें एंजाइम नहीं होते, सबको पता है। ऑल्सो एक्टिवेट लाइपेज, ठीक है, जो बाइल जूस है लाइपेज को भी एक्टिवेट कर देता है। अच्छा, सक्कस एंटेरिकस जो उसका कंपोजिशन देखेंगे या फिर यहाँ पे अपन जाएँगे तो देखते हैं कि brush border cells of intestinal mucosa का जो सिक्रीशन है प्लस जो सिक्रीशन है गॉबलेट सेल्स का, इनको, इन दोनों को मिला के हम सक्कस एंटेरिकस जो सिक्रीशन है उसको बोलते हैं। अच्छा इंटेस्टाइनल जूस जो रिलीज़ होता है उसका पीएच सेवन पॉइंट एट होता है, जिसमें डाइसेक्राइडेसिस जो कि न्यूक्लियोसाइडेसिस होता है डीएनएसिस भी बोल सकते हैं लाइपेसिस होता है इसमें इसमें डाईपेप्टाइडेसिस भी होता है। सब म्यूकोसा ऑफ़ डुओडेनम से यहाँ पे अपन देखते हैं ब्रूनर्स ग्लैंड की बात चर्चा हमने पहले कर रखी थी, जिसमें जो म्यूकस सिक्रीट करता है, ठीक है भाई। अच्छा इंटेस्टाइनल म्यूकोसा जो है वो एंट्रोकाइनेज भी सिक्रीट करता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ट्रिप्सिनोजेन का रिएक्शन होगा, जैसे यहाँ देख रहे हैं ट्रिप्सिन बनता है, ठीक है, जो कि अगेन ब्रेकडाउन ऑफ़ प्रोटीन में आगे जाके हेल्प करेगा। प्रोटीन्स, पेप्टोन्स, प्रोटियोजेस का जो एक्शन है ट्रिप्सिन कीमोट्रिप्सिन से होता है, डाईपेप्टाइड्स बनते हैं, पॉलीसेकेराइड अमाइलेज रिएक्शन होता है, डाइसेकेराइड बनते हैं, फैट का लाइपेज होता है, डाइग्लिसराइड, मोनोग्लिसराइड, ओके, सारी चीज़ हमको पता है। न्यूक्लिक एसिड, अच्छा पेनक्रियाटिक जूस से न्यूक्लियस रिलीज होता है जो कि यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड बनाता है। न्यूक्लियोटाइड से न्यूक्लियोटाइडेज रिएक्ट करता है जो कि यहाँ पे न्यूक्लियोसाइड्स बनाएगा। ओके, ये होता है अपना third part finish. Fourth part होगा, सेकेंड लास्ट पार्ट होगा, उसके बाद वाइटामिनोलॉजी है। तब तक के लिए गुड बाय।